Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। कल की डेट में हमने यहाँ पर चार वीडियो से रिलेटेड बातें करी थी। इन वीडियोस को होप आपने देखा होगा। और यहाँ पर अगर हम यहाँ पर देखें आज की डेट की, तो आज की डेट में भी हम एक पर्टिकुलर स्टॉक शेयर कह सकते हैं CHART OF THE DAY के हिसाब से हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। और इस वीडियो में हम उस पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड बात करेंगे। केमिकल का स्टॉक्स है और ऑलरेडी बहुत ज़्यादा चल चुका है, बट और अभी भी उसमें मुझे बहुत ज़्यादा अपसाइड नज़र आती है। और अगर कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स भी इसके बताना चाहूँगा उसके, और बातें करेंगे उस पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड। पर बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, आपसे रिक्वेस्ट करूँगा चाहूँगा आप हमारे चैनल INVESTFOREVER को सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरीके की वीडियो आपको डेली बेसिस से मिलती रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी करनी है। इन वीडियोस को देख के आपको केवल सीखना है, प्लेलिस्ट आपके लिए बना रखी है, तो यहाँ पर सीखने पे कोशिश करिए। पैसा आज नहीं तो कल आपका बन ही जाएगा। थोड़ा सा टाइम सीखने पे देंगे ना तो आपका पैसा कल परसों तरसों जब भी थोड़ा सा टाइम बाद डेफिनेटली बनता हुआ नजर आएगा। तो हम यहाँ पर स्क्रीनर पे आ गए और उस पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं। इसका नाम है इंडो, INDO AMINES. तो INDO AMINES इस पर्टिकुलर स्टॉक्स का नाम है। करता क्या है, ओके, उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे, जानेंगे इस पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड। तो हम यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं। देखिए 1979 में यहाँ पर प्रमोटेड हुआ था और टेक्नो केमिकल्स इंडस्ट्री है केमिकल 1994 में यहाँ पर as Indo chemical Indo Amines limited के नाम से जाना गया। World wide range developer and supply suppliers of fine and special chemicals, मतलब फाइन एंड स्पेशल केमिकल्स बनाता हुआ नजर आता है। Performance chemicals, perfumery chemicals and active pharmaceuticals ingredients, मतलब एपीआई में भी काम करता हुआ नजर आता है। एज वेल एज बात करें यहाँ पर स्पेशलिटी केमिकल्स, फाइन केमिकल्स और परफ्यूम में जो केमिकल्स यूज होता है वो सब बनाता हुआ नजर आता है। और पांच इनके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है जो कि गुजरात और महाराष्ट्र में यहाँ पर आते हैं। अगर इसके रिलेटेड और भी यहाँ पर चीज़ों से रिलेटेड जानना चाहते हैं तो इनकी वेबसाइट पे आपको जाना पड़ेगा। और एक बार इनकी जब वेबसाइट पे आप विजिट करेंगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा। देखिए यहाँ पर फाइन केमिकल से रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। अगर आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बेंजाइल अमाइंस, ये सारे के सारे जितने भी एरोमेटिक एरोमेटिक अमाइंस जितने भी होते हैं इसमें ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। इसके अलावा बात करें एरोमेटिक्स, नाइट्राइट, हेलेट्स, यहाँ पर अल्फा अल्फेटिक नाइट्राइट्स, अल्कोहल से रिलेटेड, मतलब अल्कोहल्स में भी ये कंपनी काम आ, मतलब जिसके जो केमिकल्स आते हैं वो उसमें ये कंपनी एसिड्स, ईस्टर, मतलब कितने सारे यहाँ पर केमिकल्स में कंपनी काम करती हुई नजर आती है। आप खुद यहाँ पर देख सकते हैं। न्यू प्रोडक्ट्स भी इनके आते हुए दिखाई दे रहे हैं। अदर्स की बात करें उसमें भी यहाँ पर ये, और इंडस्ट्री की बात करें कि किस किस इंडस्ट्री को ये अपने प्रोडक्ट्स बेचते हैं, तो यहाँ पर देखिए वाटर ट्रीटमेंट केमिकल्स यहाँ पर देते हैं, ऑयल फील्ड केमिकल्स, और भारत में तो वाटर ट्रीटमेंट केमिकल्स की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ती है।
Minings, paint and pigment pigments and polymers, cosmetics, home personal cares, pharmaceuticals, metal working, lubricants, fertilizers, additives, textile processing chemicals, agrochemicals, यहाँ पर इन सभी चीजों में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। इसके अलावा स्पेशलिटी केमिकल्स भी है इनके, परफॉर्मेंस केमिकल्स भी है जो कि हम यहाँ पर जाके देख सकते हैं। तो इनकी वेबसाइट पर डेफिनेटली विजिट करिएगा और विजिट करने के बाद यहाँ पर इससे रिलेटेड आप अलग-अलग चीजें यहाँ पर देखते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं इसके बैलेंस शीट और इसके फाइनेंशियल्स के ऊपर। तो सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ माइक्रो कैप कंपनी है। माइक्रो कैप कंपनी का मतलब है भागती भी तेज है, गिरती भी तेज नजर आती है और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी आपको थोड़ा ही करना होता है। बट अगर आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी जहाँ दिख रही हो ना, वहां पर आप इन्वेस्टमेंट भी ज्यादा कर सकते हैं, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। इसके अलावा हम बात करते हैं आर ओ सी आर ओ ई की, तो यहाँ पर देखिए नाइनटीन और ट्वेंटी फाइव परसेंट का यहाँ पर आर ओ सी आर ओ ई जो कि सबसे बेहतरीन है। बीस का पीई पे ही कंपनी मिल रही है। डेट की बात करें नाइन्टी एट परसेंट का यहाँ पर डेट भी है, ओके डेट थोड़ा सा ज्यादा है। प्लेजिंग की बात करें पॉइंट टू फोर परसेंट का यहाँ पर प्लेजिंग है, हाँ ओके यहाँ पर ये कुछ नेगेटिव पॉइंट्स है। और यहाँ पर अगर हम देखें इस कंपनी से रिलेटेड तो देखिए अभी जो प्राइस चल रहा है लगभग दो सौ चालीस के आसपास का है और इसका जो हाई था तीन सौ चौहत्तर, मतलब तीन सौ चौहत्तर से दो सौ चालीस, मतलब एक सौ चालीस रुपए के आसपास ये गिरता हुआ नजर आ रहा है। ओके एज वेल एज अगर हम यहाँ पर देखें तो देखिए यहाँ पर पिछले पांच साल से बत्तीस के परसेंट के सी ए जी आर से कंपनी भागती हुई नजर आ रही है। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कंपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस करती है। देखिए अमाइंस की ऑलरेडी हमारे पास यहाँ BALAJI AMINES का नाम सुना होगा, ALKYL AMINES जो कि भागती नजर आ रहे हैं आपको स्टॉक यहाँ पर देख सकते हैं। ALKYL AMINES से अगर हम यहाँ पर कंपेयर करें तो मार्केट कैप में देखिए जमीन आसमान का फर्क है, लगभग बीस गुना बड़ी कंपनी है ALKYL AMINES, बीस से इक्कीस गुना। इसके अलावा डिविडेंड यील्ड की बात करें तो INDO AMINES की डिविडेंड यील्ड को थोड़ी सी यहाँ पर ज्यादा नजर आती है। इसके अलावा आरओसी की बात करें तो आरओसी इसके फिफ्टी, फिफ्टी फाइव परसेंट की है, इसकी नाइनटीन परसेंट की है, छोटी कंपनी है। ओके तो इस वजह से यहाँ पर ये सब चीज यहाँ पर नजर आती है। बट अगर हम बात करें इसके परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर देखिए नंबर इसके यहाँ पर कंसिस्टेंटली ये कंपनी अच्छा खासा परफॉर्म करते दिखा रही है। देखिए एक सौ इक्कीस करोड़, एक सौ अड़तीस करोड़, तो थोड़ा सा यहाँ पर नीचे आती हुई दिखाई दी। फिर उसके बाद देखिए एक सौ तेरह, एक सौ बीस, एक सौ पाँच, एक सौ छत्तीस, एक सौ बयालीस, एक सौ छप्पन, एक सौ सतहत्तर, मतलब कंपनी कितना बेहतरीन यहाँ पर परफॉर्मेंस करके दिखा रही है। नेट प्रॉफिट की बात करें पांच करोड़ का प्रॉफिट, ओके यहाँ पर साइड बेस चला, फिर उसके बाद अच्छा खासा भागता हुआ दिखाई दिए। इस बार थोड़े एक्सपेंसेस ज्यादा होते हुए दिखाई दिए, जस्ट because अगर हम बात करें यहाँ पर नेट प्रॉफिट थोड़ा सा कम होता हुआ दिखाई दिया। बट अगर ईयरली बेसिस पे हम परफॉर्मेंस की बात करें तो देखिए तिरानवे करोड़ रुपए का यहाँ पर दो हज़ार दस में यहाँ पर सेल्स थी और अभी की बात करें तो लगभग छह सौ पिछले बारह महीने की छह सौ बारह करोड़ रुपए की सेल्स है। नेट प्रॉफिट की बात करें एक करोड़ का प्रॉफिट था और पिछले बारह महीने में यहाँ पर बयालीस करोड़ के प्रॉफिट में चेंज हो गई है। तो मतलब छोटी सी कंपनी है और जो कि भागना जानती है। और यहाँ पर अगर हम बात करें कंपनी अपने आप को परफॉर्म करके यहाँ पर दिखा रही है और उनका मैनेजमेंट अच्छा खासा काम करता हुआ दिखा रहा है, ये भी यहाँ पर दिखाई देता है। और नए नए प्रोडक्ट्स आ रहे हैं इनकी वेबसाइट पर, जैसे कि हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर देखिए स्पेशलिटी केमिकल्स में भी कंपनी काम करती हुई नजर आती है और ऐसी कोई इंडस्ट्री और मार्केट नहीं है जहाँ पर ये अपने केमिकल्स ना बेचती हो। तो ये चीज समझने वाली बात है। रिजर्व्स की बात करें एक सौ सत्ताईस करोड़ के रिजर्व्स है।
बोरिंग यहाँ पर थोड़ी कंपनी के पास ज्यादा है 159 करोड़ की, और यहाँ पर वर्किंग प्रोग्रेस में अभी भी चौवन करोड़ रुपए, और जब ये चौवन करोड़ यहाँ पर ऐड होंगे तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर इनकी सेल्स रेवेन्यू प्रॉफिट सब बढ़ता हुआ नजर आएगा। और थोड़ा सा इनको यहाँ पर बस अपने बोरिंग पे काम करना होगा, बोरिंग यहाँ पर काम कर लिया तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर और प्रॉफिट यहाँ पर जनरेट होता हुआ नजर आएगा कंपनी का, और कंपनी बेहतरीन यहाँ पर परफॉर्मेंस करती हुई नजर आएगी। कैश की बात करें तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो फिफ्टीन करोड़ रुपीज का इनके पास कैश भी पड़ा हुआ है। इसके अलावा हम यहाँ पर कुछ पैरामीटर्स देखते हैं तो देखिए कंपनी यहाँ पर नेगेटिव और यहाँ पर जीरो एक दो परसेंट के सॉरी यहाँ पर कैश फ्लो होता था। इस बार जो कैश फ्लो आ रहा है वो अच्छा खासा आ रहा है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो आर ओ सी देखिए यहाँ पर तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा कम था और इस बार के जो आर ओ सी आ रहे हैं वो अच्छे खासे आर ओ सी आ रहे हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो सिक्सटी नाइन परसेंट की होल्डिंग यहाँ पर प्रमोटर्स के पास यहाँ पर नजर आती है। ओके, यहाँ पर ये पर्टिकुलर ये पर्सन जितने भी है ये सारे प्रमोटर्स है। एफ I D I यहाँ पर होल्डिंग रखते नहीं है, बट आगे बात करें पब्लिक की तो पब्लिक के बाद थर्टी परसेंट की हिस्सेदारी है। थर्टी में से भी इन बड़े बड़े लोगों ने यहाँ पर देखिए यहाँ पर हिस्सेदारी ले रखी है, आठ नौ परसेंट की हिस्सेदारी लगभग लगभग ये नजर आती है। फिर भी बात करें बीस इक्कीस परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पर पब्लिक के पास नजर आती है और यहाँ पर ऑपरेटर भी अच्छे खासे एक्टिव रहते हैं। अब यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले तो देखिए मैं कुछ पॉइंट्स जो मैं हमेशा यहाँ पर देखता रहता हूँ, तो यहाँ पर देखिए जब भी ये कंपनी फिफ्टी डी एम ए के आसपास या उससे नीचे यहाँ पर ट्रेड करना शुरू करती है ना, तो यहाँ पर एक अच्छा खासा जंप उसके बाद थोड़ा कंसोलिडेशन करने का जंप देती हुई नजर आती है। तो यहाँ पर देखिए फिफ्टी डी एम ए फिर एक अच्छा खासा जंप, फिर थोड़ा सा यहाँ पर कंसोलिडेशन, फिर और फिर उसके बाद जब भागती हुई नजर आई तो एक अच्छा खासा जंप एक ही बारी में सारे के सारे रिटर्न दे दिए। फिर यहाँ पर थोड़ी सी गिरती हुई नजर आई, फिर जंप, फिर यहाँ पर कंसोलिडेशन और फिर उसके बाद तो देखिए अपर सर्किट लगते हुए दिखाई दिए। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये सारे के सारे अपर सर्किट है और फिर अपर सर्किट में ही यहाँ पर ये नीचे आता हुआ दिखाई दिया। क्यों आता हुआ दिखाई दिया तो मैं आपको एक चीज और दिखाना चाहता हूँ इसमें। तो हम यहाँ बीएसई की साइड पे आ गए और अगर हम यहाँ पर INDO AMINES हम यहाँ पर लिखेंगे तो यहाँ पर ये जो स्टॉक्स है ये आपको दिखाई देगा स्टेज थ्री, मतलब एएसएम की स्टेज थ्री की लिस्ट में है, क्योंकि यहाँ पर ये छोटा स्टॉक्स था, अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा था, तो इसलिए यहाँ पर ऑपरेटर एक्टिव हो गए और ऑपरेटर एक्टिव हो गए तो यहाँ पर देखिए अपर सर्किट लगाए, फिर उसके बाद यहाँ पर लोअर सर्किट लगाए, ओके, फिर यहाँ पर अपर सर्किट लगा के यहाँ पर अब ये कंसोलिडेशन का फेज मुझे नजर आ रहा है। तो यहाँ पर स्टेज फोर में है, तो स्टेज फोर में देखिए यही होता है, जितने भी आपने एफ एल इंडिया का एग्जाम्पल देखा है, एफ एल इंडिया में भी अपर सर्किट में ही लगते हुए दिखाई दिया था, लोअर सर्किट भी लगते हुए दिखाई दिया था, तो ये भी एक स्टॉक वैसे ही है। और यहाँ पर बुक टू बुक एंट्री में मतलब यहाँ पर जो आप यहाँ पर देख रहे हैं ये B B Indo M S B यहाँ पर लिखा आता है, तो मतलब बुक एंट्री में जा चुका है, एएसएम की लिस्ट में जा चुका है। तो ट्रेड टू ट्रेड यहाँ पर होता हुआ दिखाई देगा। आज आप शेयर खरीदेंगे तो दो दिन बाद टी प्लस टू में यहाँ पर बेच सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा कहने का मतलब क्या है कि जब भी फिफ्टी डी एम ए के आसपास आता है तो ये शेयर भागता हुआ दिखाई देता है। थोड़ा सा कंसोलिडेशन है, देखिए यहाँ पर नीचे से अपर सर्किट में ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया और यहाँ पर अगर हम देखें तो थोड़ा सा यहाँ पर कंसोलिडेशन करेगा।
थोड़ा सा यहाँ पर नीचे भी आ सकता है, तो बाय ऑन डिप्स करने की यहाँ पर राय रहेगी। वॉल्यूम की बात करें तो देखिए कंपनी यहाँ पर ऐसे कभी वॉल्यूम नहीं आए पहले, और इस बार के जो यहाँ पर वॉल्यूम आ रहे हैं, यहाँ पर अगर आप देखेंगे अप्रैल 2021 से, तो यहाँ पर हाईएस्ट एवर वॉल्यूम्स आना शुरू हो गए हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पर पेशेंस रखने की जरूरत है। एएसएम की लिस्ट से निकलेगा तो यहाँ पर भागता हुआ दिखाई देगा ये शेयर, और एज वेल एज यहाँ पर स्पेशलिटी केमिकल्स, तो केमिकल्स यहाँ पर और ज्यादा यहाँ पर भागने वाले हैं। थोड़ा सा वेट करिए और भाई यहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्म करके दिखाएगी। यहाँ पर BUSINESS MODEL आपने समझ ही लिया है, और इसके अलावा यहाँ पर इसका लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न भी देखेंगे, वो भी अच्छा खासा इसका चार्ट पैटर्न है। इतना बुरा यहाँ पर थोड़े से यहाँ पर जो कि हम यहाँ पर देखते आ रहे हैं कि अपसाइड डाउन यहाँ पर नजर आते हैं, तो वो ही यहाँ पर थोड़े से हर्डल्स दिखाई देते हैं, बट जितना गिरता है उससे ज्यादा ये भागना भी जानता है स्टॉक्स। तो ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना, बट अगर हम बात करें तो ये कंपनी हमें अच्छी खासी नजर आ रही है। और अभी अगर हम यहाँ पर देखें अच्छे स्टॉक जब हमें अच्छे खासे गिरते हुए नजर आते हैं, कितना लगभग अगर हम यहाँ पर से देखें तो यहाँ पर 56% यहाँ पर ये स्टॉक्स ऑलरेडी यहाँ पर गिर चुका है, और 56% का मतलब है कि आधा स्टॉक गिर चुका है। 56% के यहाँ पर आप साइड सीधे नजर आते हैं, जो कि अगर एक साल में भी आपको मिल गए छप्पन परसेंट के रिटर्न तो बहुत बेहतरीन रिटर्न होते हैं। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रख के, माइंड में रख के, यहाँ पर सारा सब कुछ यहाँ पर देख के यहाँ पर थोड़ा सा आप तय कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ कंसोलिडेशन फेज आपको टॉलरेट करना पड़ेगा, बट उसके बाद जो शेयर आपको प्राइस देता हुआ नजर आएगा तो अच्छा खासा प्राइस देता हुआ नजर आएगा। इसी तरीके से हम अगर बात करें ALKYL AMINES की, तो देखिए ALKYL AMINES भी इसी तरीके से यहाँ पर भागता हुआ नजर आ रहा है, और यहीं पर ही देखिए कंसोलिडेशन फेज, फिर भागा, फिर कंसोलिडेशन फेज, फिर भागा। इसी तरीके से बालाजी की बात करें, BALAJI AMINES भी ऐसे ही करता हुआ नजर आता है, फिफ्टी डी एम ए के पास आता है और फिर भागता हुआ नजर आता है। तो ये स्मॉल कैप कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी में ही आई थिंक यहाँ पर ये, अ, एएसएम की लिस्ट में आते हैं, लार्ज कैप में नहीं आते, इस वजह से यहाँ पर दूसरे शेयर में यहाँ पर लगते हुए दिखा, अ, एएसएम की लिस्ट में नहीं आ रहे, ये स्मॉल कैप ही आ रहे हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिए, बेहतरीन स्टॉक्स है, लाइक कमेंट शेयर करिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much, God bless.